स्टूडेंट्स, हम वर्तमान समय में जो विश्व का सबसे करंट विषय चल रहा है environmental degradation, उसके विभिन्न कारकों के बारे में अध्ययन या उनके कारण जो हैं उस कारणों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं कि अलग अलग प्रकार के जो कारक हैं वो किस प्रकार से इन्वायरमेंट को प्रभावित कर रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने नगरीकरण का जो पर्यावरण के डिग्रेडेशन पर जो प्रभाव पड़ रहा है उसके बारे में हमने बात की थी। हमने उसमें बताया था कि लगातार जनसंख्या जो है वो नगरों में प्रवास कर रही है और लगातार जनसंख्या के नगरों में प्रवास के कारण वहाँ नगरीय अपशिष्ट पदार्थों के निस्तारण की बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। इसके अलावा पर्यावरणीय प्रदूषण संबंधी अन्य प्रकार की समस्या जैसे उच्च जनसंख्या घनत्व, तीव्र जनसंख्या वृद्धि, भूमि का अभाव, पेड़ पौधों की कमी, विभिन्न प्रकार के कूड़ा करकट का पाया जाना, अत्यधिक औद्योगिक संस्थानों के स्थापित होना, विभिन्न परिवहन साधनों से निकलने वाली हानिकारक gas, carbon dioxide, carbon monoxide आदि के कारण विभिन्न प्रकार के प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण का फैलना, धूम्र कोहरा का बनना आदि अनेक प्रकार की समस्याओं के बारे में बात की थी। आज के टाइम में क्या है कि लगातार तापमान में वृद्धि के कारण ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा जो भूमि का अभाव पाया जाता है नगरों में, उसके कारण नगर उष्मा द्वीप में परिवर्तित हो गए, यानी उनका जो तापमान है वो अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा बहुत अधिक मात्रा में बढ़ गया है। इसके कारण जो नगरीय क्षेत्रों का पर्यावरण है वो लगातार क्या होता जा रहा है, प्रदूषित होता जा रहा है। आज हम नेक्स्ट कड़ी में, इस कड़ी में तकनीकी विकास के कारण जो पर्यावरण अवनयन हो रहा है या environmental degradation हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। वर्त वर्तमान जो मनुष्य है और जो वर्तमान विश्व को आप देख रहे हो, इस विश्व में मनुष्य के द्वारा लगातार तकनीकी विकास का अहम योगदान रहा है। जो दुनिया हम देख रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन का जो युग चल रहा है, ये सब का सब किसका कमाल है? तकनीक के विकास का कमाल है। आधुनिक विश्व को वर्तमान स्तर तक पहुंचाने और भविष्य तक अधिक उच्च करने में तकनीकी विकास की महत्ता भूमिका है। यानी वर्तमान समय में और, और अधिक आगे तक ले जाने में इस संसार को किसकी मुख्य भूमिका है? तकनीकी विकास की मुख्य भूमिका है।
विज्ञान एवं अत्यधिक विकसित, परिमार्जित एवं दक्ष प्रौद्योगिकी के आगमन के साथ उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में औद्योगिक क्रांति का आगमन हुआ। इसी औद्योगिकीकरण मनुष्य पर्यावरण के मध्य शत्रुतापूर्ण संबंधों की शुरुआत होती है। यानी इस औद्योगिक क्रांति के कारण मनुष्य का विकास तो हुआ, लेकिन इसी के प्रारंभ के साथ में धीरे धीरे पर्यावरण का अवक्रमण या डिग्रेडेशन या अवनयन भी होने लगा। आर्थिक निश्चयवाद की अतिवादी संकल्पना पश्चिमी दुनिया के लोगों के भौतिकवादी दृष्टिकोण तथा आधुनिक मानव के अति विकसित किंतु जानलेवा प्रौद्योगिकी एवं वैज्ञानिक प्रगति के फलस्वरूप प्राकृतिक संसाधनों का अविवेकपूर्ण और लोलुपतापूर्ण धुआंधार विदोहन उपयोग आरंभ हो गया। यानी पश्चिम जो क्षेत्र है या जो भौतिकवाद का जो आरंभ हुआ, औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप जो भौतिकवाद का आरंभ हुआ और इस भौतिकवाद के आरंभ के साथ में मनुष्य की जो लालसा है, भोग विलास की लालसा, उसको पूर्ण करने के लिए जिस प्रकार से प्राकृतिक संसाधनों का विध्वंस प्रारंभ हुआ, उस विध्वंस के कारण हमने अविवेकपूर्ण तरीके से प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किया और उसके कारण environment degradation हुआ या पर्यावरण पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। आधुनिक प्रौद्योगिकी मानव के प्राकृतिक पर्यावरण पर प्रभाव विभिन्न प्रकार से पड़ रहे हैं। ये अत्यंत जटिल विषय है, लेकिन उसके बारे में कुछ फिर भी हम कुछ क्षेत्रों में अध्ययन की कोशिश करेंगे। कुछ प्रभाव जो है प्रत्यक्ष रूप से पड़े हैं और कुछ प्रभाव परोक्ष रूप से पड़ रहे हैं। तो कुछ प्रभाव निम्न प्रकार से हैं। भूमि उपयोग में परिवर्तन, कृषि में विस्तार तथा फसलों के उत्पादन के लिए वनों को काटकर साफ करना तथा घास का क्षेत्रों को जलाया जाना, व्यापारिक उद्देश्यों से पेड़ों का वृहद स्तर पर काटा जाना, नवीन कृषि तकनीकों, अधिक उपज देने वाले बीजों में सिंचाई में परिवर्तन कर फसल प्रारूप को परिवर्तित करना। देखो, धीरे धीरे जैसे जैसे जनसंख्या वृद्धि होती गई तो उसके लिए अधिक प्रकार के खाद्यान्नों की आवश्यकता पड़ी, तो उसके लिए हमने वन क्षेत्रों को काट करके भूमि को कृषि क्षेत्र के अंतर्गत लिया। इसके अतिरिक्त हमने भूमि उपयोग परिवर्तन भी किया। नई नई प्रकार की जो कृषि तकनीकें हैं उनके उपयोग से अधिक बीज देने वाले बीजों का उपयोग करके, विभिन्न फर्टिलाइजर का यूज करके, पेस्टिसाइड्स का यूज करके, फंगिसाइड्स का यूज करके, नई नई प्रकार की कृषि तकनीकों का विकास करके हमने जो हमारा भूमि उपयोग है उसको परिवर्तित कर दिया।
निर्माण तथा उत्खनन का कार्य। नदियों पर बाँध, जल भंडारों में सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण, नगरीकरण में वृद्धि, खनिजों का अंधाधुंध खनन, भूमिगत जल का तीव्र गति से निष्कासन आदि। इसके परिणाम भी क्या होंगे? बड़े भयानक सिद्ध होंगे। यानी हमने जो प्राकृतिक रूप से बहती हुई जो नदियाँ हैं उनको रोक करके बाँध बना दी। हमने हजारों लोगों को, हजारों एकड़ जमीन को जलमग्न कर दिया, हजारों लोगों को विस्थापित कर दिया, लोगों को उन घरों से दूसरे क्षेत्रों में जाने पर मजबूर कर दिया। अनेक प्रकार के कीड़े कीटों की प्रजातियाँ जो उस क्षेत्र में विद्यमान थी वो नष्ट हो गई, वहाँ का जो इकोसिस्टम है वो परिवर्तित हो गया। तो प्रकृति के अंदर इस प्रकार के जो परिवर्तन है उसका परिणाम भी क्या होता है? बड़ा भयानक होता है। शहरों में लगातार वृद्धि हो रही है, हमारी बहुत पाताल तोड़ हमने खाने खोद रखी हैं। भूमिगत जल का सिंचाई के साधनों के विकास के साथ ही औद्योगिक क्षेत्रों में उपयोग और नगरीकरण के अंदर उपयोग के लिए भूमिगत जल का हम लगातार इस हद तक निष्कर्षण कर रहे हैं कि उसकी दोबारा से प्रतिपूर्ति होना संभव नहीं है। तो इन सब का क्या है, दुष्प्रभाव किस पर पड़ेगा? हमारे पर्यावरण पर पड़ेगा। कृषि कार्य, कृषि का मशीनीकरण, रासायनिक खादों एवं रासायनिक कीटनाशकों का प्रयोग। तो हम लगातार कृषि क्षेत्र के अंतर्गत भी परिवर्तन कर रहे हैं। कृषि के अंदर मशीनीकरण प्रारंभ कर दिया है। खेत मशीनीकरण के लिए लंबे चौड़े खेतों के विकास के लिए हमने पेड़ों को काट दिया है। रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कर रहे हैं, विभिन्न प्रकार के कीटनाशकों का प्रयोग कर रहे हैं। तो इसके कारण क्या है, पूरी कृषि जो व्यवस्था है वही बदल रही है और इस कृषि व्यवस्था के बदलने का जो प्रभाव है वो इन्वायरमेंट पर भी पड़ेगा। मौसम रूपांतरण कार्यक्रम, वर्षण को प्रेरित करने के लिए मेघ बीजन, बादलों तथा कोहरों को उनके विसरण द्वारा स्थान विशेष से दूर हटाना, ओलावृष्टि को रोकना, नियंत्रित करना, इस प्रकार के जो प्रकृति के अंदर परिवर्तन करने की कोशिश मानव कर रहा है उसके भी बहुत दुष्प्रभाव दिखाई देंगे आने वाले समय में। विभिन्न प्रकार के जो नाभिकीय कार्यक्रम है, समुद्र के अंदर परमाणु बम विस्फोट को करना और इसका भी दुष्प्रभाव पड़ेगा। पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्रों के साथ छेड़छाड़ करके मानव अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहा है। ओजोन परत में छिद्र, अंटार्कटिक के पर्यावरण से छेड़छाड़, उष्णकटिबंधीय वनों को काटना, शहरीकरण एवं जनसंख्या वृद्धि से संसाधनों का निर्दयता से शोषण किया जा रहा है। वनोन्मूलन एवं जल प्रदूषण के कारण जलीय एवं वन्य प्राणी लुप्त होने के कगार पर खड़े हैं। आज लगातार रेड डाटा बुक के अंदर जो रेड जोन में जो प्राणी हैं उनकी संख्या में लगातार क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई है। इससे लोगों को हर प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध हुई हैं, किंतु इस प्रगति का नतीजा न केवल मानव अपितु पेड़ पौधे, हवा, पानी, जीव जगत सभी भुगत रहे हैं। पशु पक्षी एवं जीव जंतुओं की प्रजातियाँ विलुप्त हो रही हैं, वनों का तीव्र गति से विनाश हो रहा है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, ओजोन परत कमज़ोर हो रही है, फलस्वरूप तरह तरह की जो बीमारियाँ हैं वो फैल रही हैं। तो एक तरफ हम देख रहे हैं कि तकनीक एक दुधारू तलवार की तरह है। एक तरफ वो हमारे जीवन को आसान बना रही है, तो दूसरी तरफ पर्यावरण डिग्रेडेशन करके आने वाले भविष्य को अंधकार में कर रही है। तो प्रकृति तकनीक का विकास जितना सीमित मात्रा में उसका उपयोग करें और मनुष्य हित के लिए उसका उपयोग करें, तभी उसका परिणाम बेहतर आ सकता है। लेकिन यदि तकनीक के दुष्प्रभावों को हम नकारते हैं या दुष्प्रभावों को नहीं देख रहे हैं, तो यही तकनीक जो है आने वाले समय में हमारी बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो मनुष्य लगातार अपनी भोग विलास के कारण साधनों के लिए, बढ़ती हुई जनसंख्या के पेट भरने के लिए जो भूमि उपयोग में परिवर्तन कर रहा है, लगातार विकास के लिए खानों खनन के लिए उत्खनन का कार्य कर रहा है, मौसम को रूपांतरित करने की कोशिश कर रहा है, इनका जो प्रभाव है वो लगातार हमें प्रकृति में दिखाई दे रहा है। तो कोशिश यही करनी है जितनी सीमित मात्रा में हम इस, इस, इस सीमित मात्रा के अंदर यदि हम ऐसी तकनीक का उपयोग करें तो उसके ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आ सकते हैं। धन्यवाद।